हमने कोशिश पूरी की, कोशिश में कोई भी कसर नहीं छोड़ी हमने, लेकिन आ, कहीं ना कहीं हम गलत गए। कुछ लोग हैं जिनको फिल्म पसंद आई है और उनका हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे और हमें खुशी है कि कुछ लोगों को पसंद आई है, लेकिन वो बहुत माइनॉरिटी में है। ज़्यादातर लोगों को फिल्म पसंद नहीं आई हमारी और इस बात का हमें एहसास है। तो यकीनन कहीं ना कहीं हम गलत गए और मैं उस बात की पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ।
Aamir khan की लाल सिंह चड्ढा बॉक्स ऑफिस पर हो रही है फ्लॉप। लाल सिंह चड्ढा के पहले दिन की कमाई से भयभीत हुए Aamir khan. Aamir khan का माफीनामा सोशल मीडिया पर हुआ वायरल। Aamir khan ने लोगों से मांगी माफी, बोले हमसे गलती हुई। नमस्कार, sanatantimes में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा। Aamir khan की लाल सिंह चड्ढा बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप होती दिख रही है। फिल्म ने पहले दिन यानी कि गुरुवार को सिर्फ साढ़े ग्यारह करोड़ की कमाई की। अब सोशल मीडिया पर आमिर का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है।
हमने कोशिश पूरी की, कोशिश में कोई भी कसर नहीं छोड़ी हमने, लेकिन आ, कहीं ना कहीं हम गलत गए। कुछ लोग हैं जिनको फिल्म पसंद आई है और उनका हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे और हमें खुशी है कि कुछ लोगों को पसंद आई है, लेकिन वो बहुत माइनॉरिटी में है। ज़्यादातर लोगों को फिल्म पसंद नहीं आई हमारी और इस बात का हमें एहसास है। तो यकीनन कहीं ना कहीं हम गलत गए और मैं उस बात की पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ।
वीडियो में आमिर को ये कहते हुए सुना जा सकता है कि हमने कोशिश पूरी की, कोशिश में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन कहीं ना कहीं हम गलत गए। कुछ लोग हैं जिन्हें फिल्म पसंद आई है और उनका हम शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। हमें खुशी है कि कुछ लोगों को फिल्म पसंद आई है, लेकिन वो माइनॉरिटी में है। आमिर ने आगे कहा, ज्यादातर लोगों को फिल्म पसंद नहीं आई है और इस बात का हमें एहसास है। यकीनन कहीं ना कहीं हम गलत गए हैं। मैं उस बात की पूरी जिम्मेदारी लेता हूं। दावा किया जा रहा है कि फिल्म लाल सिंह चड्ढा के फ्लॉप होने पर Aamir khan ने यह बयान दिया है। हालांकि जब हमने इस वायरल वीडियो की सच्चाई जानने की कोशिश की तो हमने गूगल के थ्रू इस खबर से संबंधित कीवर्ड्स को सर्च करने की कोशिश की, जिसमें हमें पता चला कि इस क्लिप का पूरा वीडियो एक यूट्यूब चैनल पर अपलोड है। बता दें कि Aamir khan का ये वीडियो नवंबर दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई उनकी फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के फ्लॉप होने के बाद का है, जब उन्होंने फिल्म फ्लॉप होने पर दर्शकों से माफी मांगी थी। आमिर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मीडिया से कहा था कि फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान के फ्लॉप होने की पूरी जिम्मेदारी मैं लेता हूं। वीडियो में चालीस सेकंड की वायरल हो रही वीडियो क्लिप को देखा जा सकता है। बता दें कि हिंदी रश के यूट्यूब चैनल पर Aamir khan का ये वीडियो भी सत्ताईस नवंबर दो हज़ार अठारह को अपलोड हुआ था। वहीं Aamir khan और Amitabh Bachchan starrer film Thugs of Hindustan आठ नवंबर दो हज़ार अठारह को रिलीज हुई थी। साफ है कि सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो के साथ किया जा रहा दावा गलत है। Aamir khan का ये वीडियो अभी का नहीं बल्कि सत्ताईस नवंबर दो हज़ार अठारह को उनकी फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान की फ्लॉप होने के बाद का है। हालांकि जिस तरह से लाल सिंह चड्ढा परफॉर्म कर रही है, उस तरह से ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में aamir khan को ठीक इसी तरह एक बार फिर से दर्शकों से माफी मांगनी पड़ सकती है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि aamir khan की लाल सिंह चड्ढा की पहले दिन की कमाई महज साढ़े ग्यारह करोड़ रुपए है, जबकि पिछले तेरह सालों में आमिर की किसी भी फिल्म की ये सबसे कम कमाई है। आमिर की सुपर फ्लॉप कही जाने वाली ठग्स ऑफ हिंदुस्तान ने भी पहले दिन बावन करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। यानी कि जिस फिल्म को लेकर aamir khan दर्शकों से माफी मांग रहे हैं, उसने पहले दिन बावन करोड़ रुपए कमाए थे, जबकि लाल सिंह चड्ढा ने सिर्फ साढ़े ग्यारह करोड़। ऐसे में आपको क्या लगता है कि क्या aamir khan को ठीक इसी तरह से एक बार फिर से दर्शकों से माफी मांगनी पड़ सकती है या फिर नहीं? कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।